दिल्ली में 12 मार्स तक धारा 144 लागों नमशकार में श्रया दूबे और आप देखरें देश दुनिया की तमाब बड़ी खबरे किसान आंदोलन 2.0 की दस तक शुरू हो चुकी है पंजाब हर्याना समेत कई राजियों में किसान आंदोलन की तैयारिया चल रही है कलियानी 13 फरवरी को किसान संगटन दिल्ली कूच करने की पूल तैयारी कर रहा है आपको बता दे किसान आंदोलन 2.0 के लिए किसानों ने फिर कमर कसली है किसान पंजाब हर्याना यूपी राजस्तान समेत कई राजियों में दिल्ली कूच करने की तैयारी में है आंदोलन को चलो दिल्ली मार्च कान नाम दे दिया गया है हाला किसान दोलन में सयुक्त किसान मूर्चा शामिल नहीं है ये कुछ किसान संगठनों का प्रदर्शन है लेकिन फिर भी किसानों की तैयारियों को देखते हुए पुलिस प्रशाशन कोई भी रिस्क लेने के मूड में नहीं है फिलाल बता दे दिल्ली से सटे हर्याना, पंजाब और यूपी के बॉर्डर पर मुस्तैदी बढ़ा दी गई है बॉर्डर को कटीले तार सिमेंट के बैरिकेट से कवर किया जा रहा है किसान मोर्चा को देखते हुए उत्तर पूर्वी दिल्ली में धारा 144 लागू कर दी गई है आपको बता दे बॉर्डर पर हीरों के जानी की तयारी भी चल रही है ये भी बताया जा रहा है कि उत्तरा खंड और मध्य प्रदेश से भी किसान दिल्ली पहो सकते है इस बीच किसानों के आंदोलन को लेकर पंजाब के सीएम भगवंत मान ने कहा कि उन्होंने केंदर सरकार में किसानों के मुद्दों को हल निकाले और मीटिंग करने के लिए भी कहा है इस बीच गाजीपूर बॉर्डर चावनी में तब्दील कर दिया गया है अगर आज किसानों ने होने वाली बाच्चित असफल रहती है तो गाजीपूर बॉर्डर को पूरी तरह से सील कर दिया जाएगा महीं हर्याना के फतेहबाद में अस्थाई जेल भी बना दी गई है जीहां किसानों के दिल्ली धेराओं को रोकने के लिए हर्याना और पंजाब से लगने वाले सिंदू बॉर्डर पर कटीले तार लगा दिये गए है सैकडों की भीड को रोकने के लिए सडकों पर सिमेंट के बारिकेट भी है दिल्ली में गाजीपूर टिक्री और सिंदू बॉर्डर पर भी दिल्ली पुलिस इतिहास के तौर पर कई तैयारिया कर रही है ताकि किसानों को दिल्ली में प्रवेस करने से कैसे भी रोका जा सके बता दे गाजिपूर बॉर्डर पर पुलिस की गाडिया और बारिकेट खड़े कर दिये गए हैं सिसी टीवी कैमरे भी लगा दिये गए हैं पुलिस प्रसासन को डर है कि कहीं पश्ची मुत्तर प्रदेश के सारे दूसरे संगटन भी इसमें शा मिलना हो जाए अगर ऐसा होता है तो संभव है कि दिल्ली में रट राजमार्क भी बाधित हो सकता है ऐसे दमाम बड़ी खबरों के लिए